see this sum is little different पहले हम लोगों को मांगा जा रहा था कि कौन सा क्या एंगल है नहीं है ठीक है इसमें बोला गया है A B is parallel to C D और मांगा है कि दिखाओ कि प्रूफ करो G L H M के साथ parallel है ठीक है ये पूछा है अब देखो अगर A B C D के साथ parallel है तो ये और ये हमारा alternate angle हो गया और बोल दिया गया है कि G L इसको bicep करता है और H M इसको bicep करता है मतलब half of this ये पूरा अंगल का half हुआ और ये पूरा अंगल का half हुआ तो फिर ये और ये equal हुआ कि नहीं और ये दोनों अगर equal हो गया तो यह दोनों parallel हो गया क्योंकि यह और यह alternate angle बन गया तब यह और यह और यह alternate angle बन गया तब वही चीश्टों यहां पर लिखे हैं कि AGH और GD GHD alternate angle है मतलब the bigger angle और उसके बाद लिखे हैं जैसे यह इसको bisect करता है यह इसका half है और यह इसको bisect कर रहा है मतलब यह पूरा angle का half है तो दोनों equal equal करते हैं this equals to this then proof करते हैं कि यह इसके साथ parallel है क्योंकि यह और यह alternate angle बनता है क्योंकि यह equal है चीक है I have sent you the pictures so this is all for today thank you